एक छोटी समिट थी। एक्टुटी इस सम्मेट को सक्सेस्पुल बनाने में पाकस्तान का बहुत बढ़ा हात रहा पाक्स्तान ने इसको इतना इतना उच्छाल दिया कि एक international event बन गया, वरना events G20 के हमारे पास पांच सो से जादा events इस साल बोने हैं इंडिया, पाक्से पूरे पाकिस्तान में इतना investment नहीं पहुंचा है पेग्ने दूसाल में, जितना इंडिया में, आप ये चीज आपको गर पाकिस्तान इसके किलाब इतना क्या न है तो हम बता नहीं पाते, अब पूरा इंटरनाशनल मेडिया वहां खड़ा, सारे लोग वह खड़े, मुझे बता कि इस इसे रिख से गावर क्या था, पाकिस्तानने इसको ऐसा इंशू बना दिया, औरsuch से चवर प्रमा का सबसा वर क्या था पाकिस्तान खेते हैं कि फ्रपडैना बना रहा है वहां पर OIC इंक्लूड नहीं हो, किसी तरह पार्टिस्पेट नहीं करें G20 के इंदर. में रहते हैं बड़े मेजर सिटी के अंदर मुझे पितायें कैसा रहा आज पहला दिन था G20 का बल्के दूसरा भी शुरू हो गया है कैसा जा रहा है वहां कौन-कौन सी कंट्री इंवाल हुई और किस तरह security issues को किस तरह handle किया जा रहा है कि विए तो है कोई प्रॉबलम नहीं चिज्वंटी के यह ट्रावल टूरिस्म पर समेट था और टूरिस्म समेट एक चोटी समेट थी यह सब्टार बनाने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा इवेंस्टान में इसको इतना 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 उचाल दिया कि एक इंटर नेशनल इव इवेंस इस साल को ने हैं इंडिया में चाहिए वो शेंगा कॉपरेशन ओगनाइजेशन हो या वो जी टुटी हो मीन्स आप यह सोचे के डेली एक यह दो इवेंस हो रहे हैं और आपको मिलेंगे वोटल्स बॉट हैं सारे सब कुछ सारे एडरीटिंग इस गॉइंग आस पर सब्सक्राइब अब पूरा इंटरनाशनल मेडिया वहाś खड़ा सारे लोग वाँ कड़े मनें बता कि इस इवेंड हो रहे हैं कोई इवेंट्स ऐसे कवर नहीं होगे पाकिस्तान ने इसको ऐसा इश्व बना दिया और उस इश्व के बाद पूरे मेडिया और अच्छी दरा से कवर किया सब ने वहाँ के ठेन दिखाई हैं, सब ने वहाँ के flyovers, के roads दिखाई हैं, सब ने वहाँ के इंपक्गल लेक में वह हमारे टूरिस्ससें वह दिखाई हैं, टूरिस्ससे बात हो यह में जब डाऊएं , बदेस्टान तो हमेशा इंडिया के बड़ी के बाड़ी चाहरक समझता। कि कशमीर के लिए जान दे दे देंगे, कशमीर के लिए हम जंग लड़ेंगे, कशमीर को अजादी दिलवाएंगे। तो अब जब कश्मीर इतनी बड़ी चीवमेंट करने जाह रहा था तो कश्मीर की एक लाफ खिलाप क्यों खड़े हो गए क्योंकि ये तो बहुत बड़ा गोल था ना कश्मीरियों के लिए मैं ये कुश्चन आपने शायद गलत जगा पूश गया ये कुश्चन किसी पाकिस्तानी जनलिस से पूशना चाहिए था क्योंकि मैं तो इसमें नहीं गदा सकता कि कश्मीर क्श्मीर के क्या प्रॉब्लम थी पाकिस्तान वहाँ ये ज़रूर है कि कश्मीर जो है उस पर मानता है तो पाकिस्तान की प्रॉब्लम है पाकिस्तान एंटर्टिक और चांद को भी अपना मान सकता है we have no problems in it सब्सक्राइब अगर आप की पाकिस्तानी से पूछना चाहिए था मैंने आज दूसरी लफ़ा ये सवाल किया मैंने कल एक पाकिस्तानी ज़र्णिस्स सो जवाब लेगा तो उनने कहा मुझे नहीं पता है इंडियान क्या सोचते हैं लेकिन मेरी नजर में तो इसका जवाब य है कि इंडियान को क्या लगता है पाकिस्टान क्यों टांग कर रहा है वार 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 कि सच यह है कि एक स्टेटिट पोजेशन अगर आप हिस्ट्री में जाएं और इसमें बड़ी साथ डिस्केशन हुएं मैं उस डिस्केशन में जाना नहीं चाहता कि instrument of accession किसके हाथ में है और पाकिस्तान में कितनी UN की करार दाद में है इसमें नहीं जाना चाहता हूँ इंडिया की government की stated position है कि कश्मीर हमारा है पाकिस्तान क्या मानता है क्या नहीं मानता है मैं उसमें नहीं जा सकता पाकिस्तान एंटार्टिका को अपना मानता है तो पाकिस्तान मानता रहा है अपने मैं दिखा थे पाकिस्तान ने जूना कर भी अपने मैं दिखाया था क्या हो गया तो यह इससे कोई फरक नहीं पड़ता अब आते हैं इस पर यह कि कश्मीरी का फायदा किस ने किया इस पर आ एच्जास plates और अबता अविया कि ले? अब वहां पारप्राइस लग सकते हैं। साथ लाइब करोड़ का इस में से पांच सो करोड़ का फॉरेम इंवेस्मेट ये दूसरा काश्मीर में पांच लाग एडिशनल जॉब सब लोगों ने दी अगर इस पूरे को आप देखें तो ये एक तिगर एक ऐसी ये साथ लाग करोर की जो के जो के शायद पाकिस्तान के पास है पूरे पाकिस्तान में इतना इंवेस्मेंट नहीं पहुंचा है पिश् पाइडन की अगर हम देखें तो बहुत एसन तरीके के साथ उनोंने उनको सेलाम पेश किया बड़े कुल्च्रल तरीके के साथ एड़तान गी भी कहा कि मुझे आपसा सिगनेचर ले ले लेना चाहिए मतलब फैन मुमेंट रिप्रेजेंट हुआ तो इन सारी छोटे-छोट परके मुमेंट्स को देखते हुए क्या कहीं गांतीय मोधी का कितना रोल है सब ता कि प्राइमेस्टर मोधी जो है वो एक ऍविगर तो है मतलब इन दे संस कि प्राइमेस्टर मोधी को की पॉप्लारिटी तो बहुत आई है चाहिए जाया जबां जो इनके जो पंछें था प्राइमेस्टर मोदी की पॉपलारिटी इस हद तक है कि आप समझे के पापुआ नियोगिनी के प्राइमेस्टर ने उनके पैट पच्छुए ठीके उनको रेस्पेक्ट लिए यहां पे इंडिया में प्राइमेस्टर बुदी ने भी कई बुज़र्ग लेडीज की हैं मोदे हैं जो अब मातब इत्नी पापुलारिटी है और इतना प्राइमेस्टर मोदी का वह और औरा है या इतना पसंद क्रते हैं अप्कोस वो को और वो रिप्रेजेंट करते हैं कि एक ऐसे कंट्री को जो अगले महीन है या बुले हैं अगले से अगले महीन है जो कि लुनलैंडर के साथ जाएगा और लैंडिंग करेगा और लैंडिंग करने के बाद वहां पर इंडिया कुछ कंट्रीज में से हैं जो के लूनर मिशन लेके गए थे इससे पहले एक हमारा पिछला मिशन जो था वो चांद की सर्फेस मून की सर्फेस पर ही ग्रैश हो गया था यह तीसरा जा रहा है उसकी उसकी अब बात करते हैं आगी है अगर हम इस लेपर काम कर रही है तो यह भी ज़रूरी है देखना के प्राइमेस्टर मोदी कितने बड़ी एकॉनमी को रप्रसेट कर और हमारे हमारे इंट्रेस कहां कहां है जैपान हमारे साथ कॉडिनेशन में है क्वाइड में पाकवा नहोगी हमारे साथ इंडिया और पैसिसिकर के वो जो ओर है उसमें और उसमें लोग इंश्मेंешमेंट भी पर रहे हैं और उनके मिल्डूर्स ने उनकी इस्वत करना चाहते हैं कूरे वहां पर अच्छा काम करते हैं और इंडिया-उस्ट्रेलिया फोर्म प्ले भी प्राइमिनेस्टर बात करेंगे प्राइमिनेस्टर के हिंडुस्तान के करेंट सेरियो इस मुझे बताएं अपकमिन देज में यह जी ट्वेंटी पाया तकमील तक पहुंचने के बाद पाकस्तान का रियाक्शन क्या एक्सपेट कर रहा है एक तो लेली चीद में चंद्रियान 3 की डेट बताऊं तो 12 जुलाई के आसपस चंद्रियान 3 की डेट आई है आप दूसी चीज़ यह कि आप पूछ रहे थे कि पाकिस्तान का क्या रियाक्शन पाकिस्तान जो है वो इस समय तो अपनी बड़ी प्रॉब्लम्स में फसा अपने ही पंगो को डील करेंगे अपने को बड़ी करेंगे तो पाकिस्तान से हमें कोई प्रॉब्लम्स में प्रॉब्लम्स में हम वो यह पहली बार कोई पॉरेंड मिनिस्टर अभी कुछ दिन पहले पहुंचा था इंडिया का पापने लिनी को भी ऑस्टेलिया से इंडिपेंडेंस 1975 में मिली थी और उसके बाद से पहना प्राइंड मिनिस्टर इंडिया का आप पहुंचा तो यह एक देखने वाली बात है कि हम जब बो और हम लोग उसके साथ-साथ ग्लोबल सौथ को लीड करने के बात करते हैं तो एक हमारी जुद्तावेदारी है और दे सेक्योर्डी कांसल पर्मेंट मेंबर्शिप यह भी स्ट्रॉम होती है साथ में इंडिया विकम्स अप पोल इंडिया विकम्स अप पोल इंडिया इस थ it's good for the world it's good for India, ये निए इन्डिया के लिए भी अच्छा पुल्य लिए पाकिस्टा सके रहता है अभी आचा पाकिस्टान बता पापाइगा पाकिस्टान नहीं झेल लिए मुझे भीय लिए टे vineट शूप लिए शप्र मुजे आखियल दीखने अगार आज अम मुझे सहार पहले जाएं तो पाकスतान-पाकस्तान करते थी और आज 8-सल के बात व हिंदुस्तान-एंदुस्तान करते हैं छेप गए ने 8-सलों में रहे पाया इस तोबसे को स्क्राम्ड कर गया या इंडीन गोर्डनेंट के दिरँनंतर हेट पैदा किया पाकस्तान के लिए जो एक जेनरेशन के साथ उनकी फॉर्ट्स चेंज हो गई है पेकिन ये जो ये जो हम लोगों ने 1990 में जो मैसकर देखा और एक्जोडस देखा कश्मीरीज का जो के कश्मीर फार्स नाम की मूडी में दिखाया गया है ये एक्जोडस ऐसे ही नहीं और कई साल से उसकी उसकी उसके लिए काम किया जा रहा था वैली में वो कई सारे एजेंट्स कर रहे थे विद्ध पैसे जो टाइम है कश्मीरीज को भी ये समझ में आया कि ये तीस साल 1980 से मिट 80 से और हमारा 2020 तक का जो टाइम है तीस पैस साल ये हमारे वेस्ट हो और इसमें हम कहीं डिपलप नहीं कर पाए और एक कंट्री या वाकिस्तान इसका इसलाम के नाम पे भड़का के वॉयलेंस करा के और वो फायदा ले रहा था उसको वहां फंडिंग मिल रही थी यहां पर लड़कों को यूद को जॉब मिलने मुश्किल हो गई टूरिजम इंडास्ट्री पूरी फ्लॉप हो गई यहां पर कश्मीर में जो फिल्में बनती थी वह फिल्म इंडास्ट्री खत्म हो गई कश्मीर में आज की डेट में एक सिनेमा होड़ शाय था सिर्फ एक पूरे कश्मीर था एजूकेशन में कश्मीरी यूद बहुत पीछे रहा गया उसने हधियार उठाए और उसके बाद कश्मीरी यूद मारा गया एंकाउंटर्स में या उन्होंने कहीं पे जो भी किया कोई बुरहानवानी जो के जिसके नाम पे ट्रेन चलाई गई पाकिस्तान में वह यह लड़का अगर वो कहीं पढ़ देखें इंजिनर बना उता डॉक्टर बना उता हो तो वो अपने कश्मीरी यों की ही सेवा कर रहो था कश्मीरी यों के लिए काम कर रहो था और इस बात रही कि यूथ को एजुकेशन की ओड़ जाना चाहिए ठीक है यह यह भी एक कहानी है सोचने वादी बात है कि जो यूथ हमारा बटक गया था गलत रास्ते पर गया था बहुत सारे हमारे यंग्स्टेर्स ने